हेलो दोस्तों, दिल की गहराई से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि आप लोग अपना कीमती वक्त निकाल कर आते हैं वीडियो देखने के लिए। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं सारा इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को टाइम टू टाइम भेज पाऊँ। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि बजट में कौन से स्टॉक पे फोकस करना है, क्योंकि बजट तो आ चुका है, कल ही है, केवल एक दिन बचा है और एक दिन पहले मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो बजट की खबर बहुत तेज़ी से मार्केट में फैल रही है। ये बजट बहुत ख़ास बजट होने वाला है, गवर्नमेंट का लास्ट बजट है। इसके बाद कौन बजट निकालेगा बोलना मुश्किल है, क्योंकि इसके बाद इलेक्शन है। तो सरकार कोशिश करेगी कि ये बजट में मसाला होना चाहिए, तभी लोगों को अच्छा लगेगा। समझ रहे हो ना, मसाला रहेगा तभी लोगों को ज़्यादा अच्छा लगेगा। और इसमें से कुछ ऐसे स्टॉक्स मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा जो काफ़ी बड़ा तगड़ा रिटर्न, तगड़ा रिटर्न निकाल के देगा आप लोगों को। तो मैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए स्टॉक का नाम बताऊंगा, लेकिन एक चीज़ मैं आपको दावे के साथ बोलना चाहता हूँ, कोई भी इंसान आपको बजट के बारे में बताएगा, ज़रूर बताएगा, लेकिन वो डायरेक्ट स्टॉक का नाम नहीं बताएगा। भाई बजट तो हमें भी पता है, डायरेक्ट स्टॉक का नाम बताओ ना, तभी ना मैं सुबह सुबह खरीदूँ और फिर मैं प्रॉफिट करूँगा। नहीं, कोई नहीं बताएगा, केवल आपको बताया जाएगा ये बजट है, ये सेक्टर को प्रॉफिट हो सकता है। भाई हम गधे दिखते हैं, हमारे चेहरे पर गधे लिखा हुआ है क्या? गधा लिखा हुआ हमारे चेहरे पे बेवकूफ़ लिखा हुआ। भाई इस हिसाब से तो मैं भी बोल सकता हूँ कि ये सेक्टर, ये सेक्टर, ये सेक्टर, ये सेक्टर, ये सेक्टर में मतलब गवर्नमेंट फोकस करेगी। भाई तो उस सेक्टर का एक स्टॉक बताओ ना, इतना कंफ्यूज क्यों कर रहे हो? कोई नहीं बताएगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि अपने सब्सक्राइबर को बताऊँ ताकि उनको बेनिफिट हो। और पहला जो स्टॉक है उसका नाम है Shakti pump. Shakti pump four thirty nine rupees में देखने को मिल रहा है। याद रखिए, मैं आपको बता रहा हूँ बजट का स्टॉक। यहाँ पर अगर एक पैसे रहता ना तो मैं इसको छोड़ के मैं बोलता ये एक पैसे के ऊपर भी ध्यान दो, क्योंकि एक एक पैसा का हिसाब लेंगे, एक एक पैसा नहीं छोड़ेंगे, पूरा प्रॉफिट करेंगे। और फिर जब अगली बार वीडियो बना के बोलूँगा तो सर लोग बोलेंगे सर एक पैसा कहाँ है, एक पैसा कहाँ है, मुझे तो दिख ही नहीं रहा। तो यही चीज़ होती है यहाँ पर। बात समझ में आ रही है ना? आप कहीं पर भी जाते हो, कहीं पर भी जाते हो तो लिखा रहता है कि मान लेते हैं कि भाई वन नाइन्टी नाइन रुपीज़, आप उसको बोलते हो कि भाई एक काम करो, अब मैं आपको वन नाइन्टी रुपीज़ ही दे रहा हूँ, तो बोलेंगे नहीं आपको नाइन, नाइन रुपीज़ चिल्लर भी देना पड़ेगा भाई। एक रुपये भी कोई दुकानदार नहीं छोड़ेगा भाई जो ब्रांडेड बिजनेसमैन है, याद रखिएगा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि मैं एक पैसा क्यों छोड़ूँ फिर। तो शक्ति पंप पे ध्यान रखिएगा, बजट का शानदार लाजवाब मसालेदार स्टॉक रहेगा। हालांकि बहुत नीचे गिरा हुआ है, देख लीजिए एक साल में मतलब पूरा चकनाचूर हो चुका है स्टॉक, लेकिन ये हमारे लिए काफ़ी अच्छा मौका है। जब भागेगा तो दुनिया देखेगी, याद रखिएगा। दूसरा stock best agro life.
बेस्ट एग्रो लाइफ में आपको बता दूं, फर्टिलाइज़र के लिए कंपनी काम करती है चारों तरफ से, और कंपनी के पास बहुत सारे नए नए प्रोडक्ट हैं जो कंपनी लॉन्च करने वाली है। कंपनी के पास कैश फ्लो भी काफ़ी अच्छा है और कंपनी का जो प्रोडक्ट है ना वो बहुत दम है। ये जो बेस्ट एग्रो लाइफ है वो केवल किसानों के लिए ही काम करती है। तो मैं आपको बोलूँगा कि बेस्ट एग्रो लाइफ भी बजट के लिए बहुत बेस्ट होने वाला है। कौन से बजट? आपके पैकेट के बजट की बात नहीं बोल रहा हूँ, सरकार जो बजट लाने वाली है उसकी बजट की बात बोल रहा हूँ कि बेस्ट एग्रो लाइफ भी बहुत मस्त होने वाला है। पिछले एक महीने में जितना गिरावट हुआ है ना, होने दो, जितना गिरना है स्टॉक को गिरने दो। सोलह सौ रुपये के बाजू से गिरना स्टार्ट किया है। मैं आपको बोल रहा हूँ ये सोलह सौ रुपये क्रॉस करके एक ऑल टाइम हाई लगाएगा स्टॉक। और मैं वीडियो के ऊपर वीडियो बना बनाकर आप लोगों को बोलूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो नुकसान तो आपका ही होगा। क्यों मेरा होगा नुकसान मुझे तो पता है, तभी तो मैंने वीडियो बनाया है ना आप लोगों को बताने के लिए। शक्ति पंप के ब्रांड एम्बेसडर अमिताभ बच्चन है। मैं क्यों बोल रहा हूँ शक्ति पंप को? ये जो मोटर बनाती है, कंट्रोलर बनाती है, सोलर से रिलेटेड सारे प्रोडक्ट बनाती है और बोरिंग वगैरह सारी चीज़ बनाती है। ये केवल किसानों के लिए ही कंपनी काम करती है, केवल किसानों के लिए ही ये कंपनी जो है अपना प्रोडक्ट बनाती है। देख लीजिए, ये यहाँ पर इसने बता भी रखा, देखिए ये पाइप बनाता है, बोरिंग बनाता है, डीजल बनाता है, ये सारी चीज़ें जो है एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। इस वजह से मैं बोल रहा हूँ कि इसको काफ़ी अच्छा फ़ायदा होने वाला है। बेस्ट एग्रो लाइफ भी बहुत ही अच्छा है। दो तीन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, दो हज़ार आठ सौ करोड़ का, केवल ट्वेंटी सेवन का पी है, मतलब स्टॉक सस्ता है। थर्टी नाइन करोड़ का कंपनी के पास तो कैश है, वन थर्टी वन करोड़ का डेट है, कंपनी के पास बहुत कम डेट है। प्रमोटर्स के पास फोर्टी एट परसेंट हिस्सेदारी है, प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी भी बढ़ाई है। यहाँ पे देखोगे तो भाई यहाँ पर return on capital employed, return on equity forty percent से ज़्यादा है, मतलब बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। फॉरेन वाले ने भी हिस्सेदारी बढ़ाया है इस बार, अगर आप चाहो तो जाके देख लो। पहले इनके पास प्लेज था, प्लेज हटा दिया इस बार। प्रमोटर्स के पास हिस्सेदारी कम था, हिस्सेदारी भी बढ़ा लिया यहाँ पर। कंपनी के पास देखोगे तो थोड़ी बहुत वीकनेस है, बस थोड़ी बहुत ही वीकनेस है। ई बीटा में थोड़ा बहुत मैं आपको बोलूँगा कि भाई नेट कैश फ्लो थोड़ा कम हुआ है, ई बीटा में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम देखने को मिला है, नहीं तो पहले बहुत सही था। मेरे तरफ से बहुत अच्छा है, फिर भी एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट कर लीजिएगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपने demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका demat account बिल्कुल फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।